शिवम जी आप अपनी बात पूरी करिए।
हाँ तो मैं तो कहता हूं पूरा देश दे रहा
जी।
देखिए, इनसे बोलिए ना, टॉपिक पे रहे, टॉपिक पे बात करें, टॉपिक पे बात करें।
था, देना चाहिए था, आपके काम थे देने वाले भाई, देने चाहिए थे आपको। आप एक चीज बताइए, हमें कोई हमारे देश में आकर मार के चला जाए और हमारी गवर्नमेंट चुप बैठी रहे तो ये तो गाली देने का ही काम है ना।
पार्लियामेंट में त्रुटि हुई है, ये सरकार की
अब इनको कहिए ना प्लीज, मैं
चलिए मुदित
विफलता है कि नहीं है, इस पर
मैं I don't
जी, मुदित जी देखिए, आपने
जवाब दीजिए।
want get into this tussle now.
Mudit ji, Mudit ji आपने जो सवाल उठाया उसका जवाब आ जाने दीजिए, मैं आपके पास फिर आ जाऊंगा।
आप इनको भटकने दे रहे हैं, ये जवाब तो दे नहीं रहे उसका।
आपका कोई और सवाल होगा मैं फिर आपके पास आऊंगा। शिवम त्यागी जी आप जवाब दीजिए।
Thank you. अब दूसरा, इन्होंने कहा कि देखिए सरकार जो है संवेदनशील नहीं।
जी।
अरे बंद हो गई विंडो मुदित भाई, रुक जाइए, आवाज नहीं आ रही आपकी। सरकार जो है संवेदनशील नहीं है, कम से कम गृह मंत्री को तो आकर बोलना ही चाहिए था। बिल्कुल बोलना चाहिए था। 1974 में 26 जुलाई, ये देखिए ना, this is, ये
ए, मजाक मत उड़ाइए, जरा तमीज से बात कीजिए।
देखिए देखिए
what is wrong with him, क्या हो गया भाई आपको?
ये ये तरीका सही नहीं है शिवम जी, ये तरीका सही नहीं है। मॉक मत कीजिए मेरे को, नकल
ये कौन मॉक कर रहा है इनको,
चलिए मुदित जी,
मत उतारिए,
देखना
मुदित जी जवाब आ जाने दीजिए।
बदतमीजी मत कीजिए।
मुदित जी
सॉरी,
ये क्या हो गया?
जवाब आ जाने दीजिए।
अब डिबेट करनी नहीं आती
आस्क हिम टू बिहेव।
मुदित जी,
क्या? ये बीच में लगातार बोलना, जो भी बोलना बाद में बोलिएगा।
ये क्या तरीका है बात करने का?
मुदित जी जवाब आ जाने दीजिए।
नहीं,
आप मखौल
शिवम
आपकी आपकी आवाज एक जैसी नहीं है, आप और योगेंद्र यादव दोनों एक ही पिच पर बोलते हैं।
उड़ा रहे हैं मेरा, ये कोई तरीका बात करने का?
मैं तो योगेंद्र यादव की आवाज में बोल रहा था, आपको दिक्कत
चलिए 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 शिवम जी मुद्दे पे, शिवम जी मुद्दे पर आप अपनी जवाब पूरी
तमीज से बात कीजिए
मुद्दे पर ही था मैं तब से आप देखिए ना,
करें, आप अपनी जवाब पूरी करें।
मिस्टर, तमीज
जी
अकेले किए जा रहे हैं।
से।
मुदित जी देखिए, मुदित जी, मुदित जी आपका, आप सम्मानित
मैं फिर से आता हूं यहां,
इनको बोलिए तमीज से बोलेंगे।
प्रवक्ता हैं। मुदित जी, मुदित जी अगर, अगर कोई
आप सिखाएंगे हमें तमीज, चुप रहिए,
से कहिए ये
भी
बोलने दीजिए,
मखौल ना उड़ाए,
मुदित
तमीज आपको नहीं है, बात डिबेट
ये जो मेरी नक...
अग्रवाल साहब अगर कोई भी अपमानजनक भाषा का
करनी आती नहीं है, उठकर चले आते हैं। रुकिए जरा,
माफ कीजिए एक सेकंड, ये
प्रयोग करेगा मैं तुरंत रोक दूंगा। फिलहाल शिवम
आप उनको रोकिए ना प्लीज, मैं
जो
त्यागी जी अपनी बात पूरी करिए।
मैं अपने समय में अपनी
मजाक उड़ा रहे मेरी
जी जी
बात रखना
आवाज का, ये
मुदित
चाहता हूं एंड that's it.
चीज ना करें,
जी हो गया, शिवम जी की बारी।
अब उनको नहीं आता तो मैं क्या करूं?
देखिए आप इंटरप्ट करेंगे इस तरह
मजाक ना
Thank you,
से और, और मेहमानों को दिक्कत होगी।
उड़ाएं, मेरी मेरी आवाज का मजाक ना उड़ाएं।
शिवम जी चलिए, शिवम जी,
thank you, thank you.
हाँ,
फिर से, हाँ मैं फिर से वही कहना चाहता हूं, सरकार
मुदित जी आपकी बात होगी। शिवम जी हाँ हाँ
जरा जरा मर्यादा में रह के बात कीजिए शिवम भाई।
देखिए ना आप, ये क्या हो गया इनको भाई, क्या खा के आए हैं? रुकिए जरा थोड़ा। आ, देख, इन्होंने कहा कि
ये आवाज का जो मखौल उड़ा रहे हैं तमीज ठीक नहीं है,
मुदित साहब दो मिनट रुक जाइए,
इनको ये प्लीज इनको
या तमीज से।
मैं आपको मौका दे रहा हूं।
रोकिए जरा भाई, क्या हो गया इनको,
दो मिनट शिवम त्यागी की बात आ जाने दीजिए। आपने संसद में,
एंकर साहब
पता नहीं
आपने संसद में चर्चा की मांग की है।
आप इनको भी
घर से
मुदित
बोलिए, ये सब ना करें,
लड़ाई करके निकले हैं क्या आज, जो सारी की सारी फ्रस्ट्रेशन यहां न्यूज चैनल पर निकलनी है।
अग्रवाल साहब आपने संसद में चर्चा की मांग की है। आप, आपने सरकार से सवाल पूछा तो जो सत्ता पार्टी के लोग हैं उनका जवाब तो आने दीजिए।
Thank you, thank you.
Shivam ji
इन्होंने कहा कि सर
जवाब दीजिए, मखौल नहीं उड़ाइए, दोनों में फर्क होता है।
बिल्कुल, शिवम जी जवाब दीजिए।
Thank you.
जी
आपने कहा कि देख मुदित जी ने जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं कि सरकार जो है बिल्कुल संवेदनशील नहीं है, कम से कम गृह मंत्री को तो जवाब देना ही चाहिए था, वो संसद के बाहर तो बोलते हैं, अंदर नहीं बोलते। ये 26 जुलाई 1974 को सेम इसी तरह की घटना हुई थी। 26 नवंबर 1974 को इसी तरीके से खंजर लेकर एक व्यक्ति संसद में घुस गया था। 11 अप्रैल 1974 को इसी तरीके से घटना हुई थी, दो लोग अंदर चले गए थे। 9 और 10 जनवरी 1999 में सेम तरह की घटना हुई थी। मुझे बस ये बताइए कि क्या उस समय किसी देश के गृह मंत्री ने जवाब दिया था? नहीं दिया था। क्या किसी प्रधानमंत्री ने आके एड्रेस किया था? नहीं किया था। इसी तरीके से स्पीकर ने इंक्वायरी कंडक्ट कराई और उसके बाद उसको आकर पटल पर रख दिया। यही प्रोसेस अब हो रहा है। तब नहीं थे क्या इस देश में गृह मंत्री, या आज हैं? कमाल बात हो गई। मैं मानता हूं जो एक प्रोसेस है, जो एक प्रोटोकॉल है, उसी के तहत चीजें पहले हुई थी, उसी के तहत चीजें अब हो रही है। विषय यह है कि यहां पर इस तरह की राजनीति ना करी जाए, लेकिन अब इतिहास पढ़ेंगे नहीं, स्थितियां जानेंगे नहीं, बस आकर कुछ भी होता है गृह मंत्री जी को बोलना चाहिए।
जी।
मैं मानता हूं जिम्मेदारी है कहीं ना कहीं, जिस तरीके से पूरा वो स्टेट है, जिस तरीके से पूरा पार्लियामेंट है, उसके कस्टोडियन जो है ओम बिरला जी हैं, स्पीकर महोदय हैं, उन्होंने कहा है कि चीजों की डिटेल्ड जांच होनी चाहिए।
जी।
हम पूरी जिम्मेदारी लेते हैं, समय आने पर जैसे ही जांच पूरी होगी आपको सब चीजों का ब्यौरा दिया जाएगा।
चलिए चलिए, बिल्कुल बिल्कुल। राजकुमार भाटी जी, यही सवाल आपसे, प्रधानमंत्री मोदी ने आज विपक्ष को नसीहत दी है कि कम से कम इस मुद्दे के समाधान का रास्ता देखना चाहिए और इस पर चिंता जताई है जो भी कुछ संसद में हुआ तेरह दिसंबर को।
नहीं, इस बात से तो हम सौ प्रतिशत सहमत हैं कि हमें इसके समाधान का रास्ता खोजना चाहिए कि भविष्य में इस तरह की घटना दोबारा ना हो। ये चिंता केवल सत्ता पक्ष को नहीं, विपक्ष को भी और तमाम मीडिया के साथियों को और सभी राजनीतिक दलों को होनी चाहिए। जहां तक इस घटना का सवाल है, इसमें दो तरह की खबरें आ रही हैं। एक खबर यह है कि ये कोई आतंकवादी घटना थी, ये संसद को भयभीत करना चाहते थे, संसद में अराजकता पैदा करना चाहते थे, ये कोई आपराधिक गतिविधि थी और गलत दृष्टि नजरिए से किया गया था, गलत उद्देश्य से। यद्यपि चाहे कि ये कुछ भी था, चाहे आंदोलन था, चाहे आतंकवादी घटना थी, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये बिल्कुल एक गैर जिम्मेदाराना कार्रवाई है और बिल्कुल गलत है, इसको बिल्कुल इसका समर्थन नहीं किया जा सकता।
जी।
लेकिन इसके जो दो दृष्टिकोण आ रहे हैं, एक तो ये कहीं इनके तार आतंकवादी गतिविधियों से जुड़े हुए हैं या ये बेरोजगार युवक थे, ये अपनी आवाज उठाना चाहते थे। तो दोनों ही स्थिति में जिम्मेदारी तो सरकार की बनती है। अगर ये आपराधिक गतिविधि में संलिप्त थे तो भी सुरक्षा की जिम्मेदारी भेजे सरकार से सुरक्षा में चूक हुई है, सुरक्षा कर्मियों से चूक हुई है, BJP के सांसद ने पास बना के दिया है। ऐसी गलतियां दोबारा ना हो इसके लिए क्या सरकार कर रही है, इसका सवाल सरकार को जवाब देना चाहिए। और अगर ये देश की समस्याओं से पीड़ित थे, देश की समस्याओं से इनके अंदर आक्रोश था, ये बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा उठाना चाहते थे, तो भी सरकार जिम्मेदार है कि सरकार ने ऐसी परिस्थितियां पैदा कर दी हैं कि नौजवानों को संसद के अंदर कूदना पड़ रहा है, उनकी आवाज इसका मतलब सड़क पर सुनी नहीं जा रही है।
जी। जी।
उसको उनका जो कायदे के आंदोलन हो रहे हैं, जो अनुशासित आंदोलन हो रहे हैं, किसान आंदोलन हुआ दिल्ली के बॉर्डर पे, तेरह महीने तक आंदोलन चला, सरकार ने कोई जिम्मेदारी का रवैया उसमें नहीं दिखाया, किसानों को अपमानित करते रहे, उन्हें आतंकवादी बताते रहे, विदेशी बताते रहे, अपराधी बताते रहे। और मीडिया के एक हिस्से का हाल ये हो गया है, एक हिस्सा मैं कह रहा हूं, सभी मीडिया वाले न समझें कि वो आंदोलनकारियों को बदनाम करने में लग जाते हैं, शुरू के दिन से उनके खर्चे ढूंढने में लग जाते हैं, ये किसान पिज्जा कहां से खा रहे हैं, ये अब इसमें पूछा जा रहा है, इनके पास हवाई जहाज के टिकट कहां से आए, इनके पास इतने महंगे जूते कहां से आए।
जी। जी। जी।
तो गैर ये जिम्मेदारी का रवैया अपनाना चाहिए और हमें समस्या के मूल में जाना चाहिए, समस्या की जड़ में जाना
बिल्कुल। चलिए मैं मैं भाटी साहब जवाब ले लेता हूं एके वाजपेयी जी से। एके वाजपेयी जी एलजेपीआर के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हैं। वाजपेयी साहब ये कह रहे हैं कि ये सुरक्षा की चूक की जिम्मेदारी तो सरकार की है, राजकुमार भाटी का आरोप है।
हाँ, ठीक कह रहे हैं, ये बात सही है कि जिम्मेवारी हमारी सरकार की है, लेकिन इनका इस मुद्दे पर इतने संवेदनशील और अति गंभीर मुद्दे पर राजनीति करना ये विरोधाभास है। हम तो मना नहीं कर रहे कि हमारी जिम्मेवारी नहीं है, है बिल्कुल जिम्मेवारी, और गृह मंत्री जवाब भी देंगे। देखिए, एक प्रोटोकॉल होता है, स्पीकर ने इंक्वायरी ऑर्डर की हुई है, एक हाई पावर कमेटी बना दी है, गृह मंत्री अभी कैसे जवाब दे सकते हैं जब तक कोई मटेरियल इन्वेस्टिगेशन में निकल के ना आए कि इसके तार कहाँ से जुड़े हैं, किन किन लोगों के तार जुड़े हैं, क्या इसमें कोई साजिश की बू आ रही है, क्या देश के बाहर से तार जुड़े हुए, ये सब चीजें जब तक मटेरियल ना आ जाए क्या पटल पे रखा जाएगा।
जी। तो देखिए।
Zee News.